So good evening everyone, आ जाओ। सी क्वेश्चन नंबर वन अपन ने पूरा फिनिश कर लिया था। Question number one was very easy. Question number one में मैंने आपको मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है या नहीं है वो देखना बताया। कब पॉसिबल है, पॉसिबल है या नहीं है वो अपन कैसे देखेंगे? When your number of, number of, ध्यान से देखना, ऑफ कॉलम्स, ये इसका सेकेंड वाला पार्ट और इसका फर्स्ट वाला पार्ट, मतलब ये क्या होता है, ये तो रो होता है, ये कॉलम होता है। तो when column of the first matrix is equal to your row of the second matrix, ऐसे बोलूंगी ना कंफ्यूज हो गए, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा देखो, इधर स्क्रीन पे देखो, आपको तुरंत ध्यान में आएगा। इसका कॉलम और इसका रो अगर इक्वल है, दोनों Matrices का एक का कॉलम एक का रो गाइस अगर ये इक्वल है तो आप बोलोगे मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है। फर्स्ट थिंग, ठीक है, जो आपको चेक करनी होती है मल्टीप्लिकेशन। अच्छा, उसके बाद में कैसे करोगे, एक एक रो को पकड़ के एक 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 कॉलम को देखने का ना। देखो थोड़ा सा ध्यान रखने के लिए जैसे एक टेक्निक, ऐसा उल्टा, ऐसा टी बनता है, ये ऐसे टी बनता है, इसके रो को और इसके कॉलम को पकड़ने का, फिर इसके रो को, फिर सॉरी, फिर यही रो को सेकंड कॉलम से पकड़ना, यही रो को फर्स्ट कॉलम किया सेकंड कॉलम, फिर यही रो को थर्ड कॉलम। तो आप देख रहे हो कैसा बन रहा है, बस ये एक चीज़ ध्यान रखो, ठीक है। चलो आ जाओ, ओके चलो आ जाओ राधिका इधर, ठीक है। So question number two, question number two में क्या बोल रहा है आपको, A into B. Now please tell me how many of you had solve question number two और कितनों के आंसर्स आ गए हैं। ए इंटू बी करना था और बी इंटू ए करना था। मैडम एक ही होगा, अरे करोगे नहीं तो बोलना मत, पहले करो, ए इंटू बी करो। चलो ये वाला अपन कर लेते हैं, ए इंटू बी कैसे करेंगे, पहले देखो यहाँ पे थ्री बाय थ्री है, पहले चेक करो क्या मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है, क्या इसका कॉलम इसका रो है, हाँ जी है, तो बस आपको कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। नाउ इसके रो को इसके कॉलम से मल्टीप्लाई करो, कितना आएगा आपका, माइनस वन इंटू टू। ऊपर ये सब मिटा दूँ यार, ये बहुत अच्छी टेक्निक है ना, अगर एग्जाम में अगर आप इस तरह से कर लोगे, मल्टीप्लिकेशन ऐसे करते हैं तो कितना मस्त है, सिर्फ इसी से आपको समझ में आ जाएगा। और इधर एक बार लिख देना टू बाय थ्री और इधर लिख देना थ्री बाय टू, ठीक है। तो ये दोनों सेम चाहिए, फर्स्ट कंडीशन और ये सेकंड वाला स्टेप, दैट्स इट। ये दो स्टेप अगर आपने आपके चार्ट नोट्स में लिख लिया तो आपको समझ में आ जाएगा मल्टीप्लिकेशन करना कैसे, और ये सिर्फ आप ही अंडरस्टैंड कर पाओगे, कोई दूसरा नहीं समझ पाएगा कि क्या मतलब है इसका, ठीक है। डन एवरीवन। फिर करना है, फिर इसको और थोड़ा सजाना है तो वैसे कर दो कि यार इसको और सजाना है तो ये लो, अब ये वाला, फिर वापस से ये वाला, फिर वापस से ये वाला, फिर वापस से ये वाला, डन। मल्टीप्लिकेशन कैसे करना है, ठीक है, चलो आ जाओ। तो इस तरह से अगर आपको बना के रखना है आपके नोटबुक में, बिल्कुल बना के रख लो। चलो नाउ कैसे करना है, माइनस वन इंटू आप पहले रो को, फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से देख रहे हो, फर्स्ट थिंग, तो minus one into two plus one into three, three हो जाएगा इधर, वन इंटू वन, वन हो जाएगा, ठीक है। अब इसी रो को इससे करेंगे अपन, तो minus one into one minus one, zero आएगा, जीरो भी लिख ही लो एक बार, और प्लस टू, मतलब क्योंकि क्रॉस टैली करने में आंसर मैच होना चाहिए, ठीक है। अगर गलती से कुछ मिस्टेक हो गया तो चेक कैसे करेंगे। Now again minus one into four, minus four plus two plus one, ठीक है। चलो बढ़ो आगे, सेकेंड रो की तरफ बढ़ो, टू टू ज़ा फोर, थ्री थ्री ज़ा नाइन, जीरो वन ज़ा जीरो। वापस से सेकेंड रो की तरफ है, टू वन ज़ा टू, थ्री जीरो ज़ा जीरो एंड जीरो टू ज़ा जीरो। वापस से सेकेंड रो की तरफ ही अभी हम लोग second row and third column में अभी, ठीक है। टू फोर ज़ा एट, थ्री टू ज़ा सिक्स एंड जीरो वन ज़ा जीरो। डन। अच्छा, उसके बाद में अभी अपन थर्ड रो में और फर्स्ट कॉलम में, third row and first column, तो ये क्या आ जाएगा, वन टू, टू वन ज़ा टू, फिर minus three into this three, three three ज़ा नाइन माइनस नाइन, वन वन ज़ा वन। नाउ अब सेकेंड कॉलम की तरफ बढ़ेंगे, one into one, one minus three तो नहीं आएगा, तो ये हो जाएगा आपका plus zero, because minus three into zero zero हो जाएगा, और one into two, this will be your two. Done everyone, okay. Now third row को थर्ड कॉलम से करना है, वन फोर वन ज़ा फोर, थ्री टू ज़ा सिक्स। बहुत शांति से कर रहे हैं, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा अच्छी तरह से। ये आ गया सोल्यूशन, ठीक है। एक बार चेक कर लेना वापस से कि हर एक रो को हर एक कॉलम से किया या नहीं किया, ठीक है। अपन ने नॉर्मली किया है, शांति से किया तो सही होना चाहिए। चलो फाइव एंड द सिक्स, ये कितना हो जाएगा थर्टीन, ये कितना हो जाएगा, this will be your three, ठीक है। थ्री माइनस ऑफ नाइन कितना हो जाएगा, माइनस ऑफ सिक्स, ये हो जाएगा माइनस वन, नहीं माइनस वन कैसे हो जाएगा, टू माइनस वन है, ओ just a second, plus two minus one तो हो जाएगा तुम्हारा वन, इधर आएगा टू और इधर आएगा थ्री, यहाँ पे कितना हो जाएगा minus four plus three, this will be your minus one, फोर्टीन, और ये कितना आ जाएगा five, minus six plus five will be your minus one. एक बार चेक करना, is this your answer, A into B का क्या ये आंसर है? Everyone just check it out, हो सकता है मिस्टेक हो इसलिए बोल रही हूँ, चेक कर लो एक बार, एक मिनट, मिस्टेक होने के चांसेस है, ठीक है। ये था माइनस वन, एक मिनट हाँ, थोड़ा माइनस वाले को चेक कर लेना, मेजर मिस्टेक होती है माइनस में ही। ये माइनस वन इंटू टू था, ओ ओ ये लो यहीं पे मिस्टेक हुई अपनी, एक मिनट फिर से वापस से चेक करने दो, अपन ये रो कर रहे हैं, ठीक है, वन वन, ओके बाकी ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, ये यहाँ से आ जाएगा वन प्लस वन, इधर टू आ जाएगा। अब एक बार चेक करो, इधर टू आ रहा है, थर्टीन आ रहा है, माइनस सिक्स आ रहा है, वन टू थ्री आ रहा है, minus one fourteen minus one आ रहा है, yes this one is correct, ठीक है। ए बी कितना आ रहा है, आ जा रहा है, ये वाला आंसर आ रहा है। नाउ बी इंटू ए करना है, बी इंटू ए क्या करेंगे, सिंपल, पहले बी को करो, पहले बी को लिखो आप, into A is equal to, यहाँ पे पहले बी लिखो आप, फिर ए लिखो आप। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करो तो ये कितना हो जाएगा, two three one one zero two four two one minus one two one one three minus three one zero one. अब क्या करना है guys, are you with me? शांति से बैठो मत, सॉल्यूशन देखो मत, खुद से सॉल्व करो। यहाँ पे समझाने जैसा कुछ नहीं है because all the question are similar, सारे क्वेश्चन इस एक्सरसाइज के सिमिलर है, ठीक है। तो एक बार फटाफट से एक दो क्वेश्चन में प्रैक्टिस कर लो, बाद में आप खुद भी कर सकते हो। तो पहले रो कॉलम को देखेंगे, थ्री बाय थ्री मैट्रिक्स है मतलब हमें पता है कॉलम और रो सेम है, ठीक है। Now first row and first column, two into minus one minus two, one into two two, four into one four one ज़ा फोर, ठीक है। नाउ अब ये वाला टू वन ज़ा two plus three minus twelve, now two plus zero plus four, is it correct? एक बार चेक करते रहना आपने, गलत कुछ मिस्टेक है तो बताना, ठीक है। Now three minus one minus three, इधर तो ज़ीरो हो जाएगा और यहाँ पे टू आ जाएगा। थ्री वन ज़ा थ्री, ज़ीरो, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री zero plus two, और ये कितना हो जाएगा one minus one minus one. See repeated question आएंगे तो गाइस ऐसा हो सकता है कि आप बोर, आपको, आपके लिए ना ये क्वेश्चन थोड़ा बोरिंग हो, बट एक क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं, तो हैव पेशेंस। अच्छा ये फोर हो जाएगा एंड वन वन ज़ा वन, ठीक है। अब वापस से वन, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स एंड माइनस थ्री, वापस से ये क्या हो जाएगा वन जीरो वन। हुआ यहाँ तक एवरी वन? एनी मिस्टेक तो प्लीज टेल मी, कोई मिस्टेक है यहाँ पे? आप लोग साथ साथ में सॉल्व कर रहे हो ना? नहीं है? ओके चलो, B into A is equal to क्या हो जाएगा यहाँ पे, ये दोनों तो कैंसिल हो जाएंगे तो इसका आंसर आ जाएगा फोर, इसका आंसर आएगा माइनस वन, इसका आंसर आ जाएगा फोर, इसका आंसर आ जाएगा five, five minus of twelve, five minus of twelve कितना आ जाएगा माइनस सेवन, ये कितना आ जाएगा माइनस थ्री, ये कितना आ जाएगा सेवन माइनस थ्री कितना हो जाएगा four, plus four. Is this your answer? Just check it out. 4 minus 1 4, 4 minus 1 4, minus 7 minus 3 4, minus 7 minus 3 4, 6 5 2 6 5 2, ठीक है। और ए भी एक बार चेक कर लो, 2 13 6 minus 6, 1 2 3 एंड ये ओके। तो अभी क्या करोगे आप, आप इधर डालोगे इक्वेशन नंबर वन, इक्वेशन नंबर टू। अब आप एक बार चेक करो ज़रा, क्या ये दोनों जो वर्ड्स है ये सेम आ रहे हैं क्या? दोनों इक्वेशन ए और बी और बी और ए का कैलकुलेशन सेम आ रहा है क्या? इधर टू है, टू थर्टीन सिक्स माइनस सिक्स है, यहाँ पे फोर माइनस वन फोर है, सेम आ रहा है? Is it same? No way, ठीक है। तो आप क्या बोलोगे, from and one and two we get A B is not equal to your B A, hence proved, ठीक है, डन। समझा? एक एक क्वेश्चन सॉल्व करवा के दिया है, तोड़, इजी था, यस ओके। नाउ अब ये वाला खुद से करेंगे, show that A B is equal to B A, क्या ये दोनों इक्वल है? आप पहले ए इंटू बी, जैसे ठीक अभी हमने क्वेश्चन नंबर टू किया है, ए इंटू बी किया, फिर बी इंटू ए किया, वैसे ही करना है। और अगर वो दोनों एग्जैक्टली सेम आए, जैसे ये वाले क्वेश्चन में देखना, one zero zero One zero zero, zero one zero, zero one zero, ठीक है, zero zero one, zero zero one, guys same आ रहा है, तो therefore from one and two we get A B is equal to B A. Clear? Question number three simple है, कर लेंगे, ठीक है, सेम क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन है। चलो let's move towards your question number four. Question number four की तरफ आगे बढ़ते हैं। अरे बोलो, समझा या नहीं समझा एवरीवन, तभी आगे बढ़ू। करवाना है क्या रिपीटेड सम? सेम सम है, सिर्फ नंबर्स चेंज है, ठीक है, ओके। चलो verify A into B C, A B is into C, मतलब क्या बोल रहा है वो, इसको और इसको वेरीफाई करो। तो यार यहाँ पे आपको दे दिया ए अगर ये है, बी ये है, सी ये है, आप कैसे सॉल्व करोगे? आपको लेफ्ट हैंड साइड क्या दिया है, ए इंटू बी सी, तो आप इसके लिए ये निकालने के लिए फर्स्ट स्टेप आप क्या करोगे, फर्स्ट स्टेप क्या रहेगा आपका, बी इंटू सी निकाल लो पहले। बी इंटू सी का जो Matrices आएगा उसको ए से मल्टीप्लाई करो तो वो जो सॉल्यूशन आएगा वो जाएगा तुम्हारा लेफ्ट हैंड साइड। फिर राइट हैंड साइड कैसे सॉल्व करोगे आप, पहले ए बी निकालोगे यहाँ पे, बिकॉज ए बी को प्रेफरेंस दिया है, ब्रैकेट है। फिर बाद में इसका जो मैट्राइस आएगा उसको सी से इंटू करोगे और फिर आप बताओगे क्या ये दोनों इक्वल है, तो आप बोलोगे yes, from equation one equation two ये दोनों इक्वल है। नहीं होगा तो बोल देना इक्वल नहीं है, ठीक है। चलो आ जाओ एक बार चेक कर लेते हैं फटाफट से। पहले इन्होंने बी इंटू सी किया, बी इंटू सी कैसे किया, कितने Matrices, कित रोज और कॉलम देखो पहले, ऑर्डर बताओ मुझे कितना है, कितना रोज है, थ्री, ठीक है। तो ये Matrices कितना हुआ ये बताना, ऊपर लिख दूँ, ऊपर लिखती हूँ मैं, ठीक है, आपको क्लियरली दिखेगा। Three into two, three column दो, सॉरी थ्री रोज दो कॉलम, और ये वाला Matrices कितना है, दो रोज और तीन कॉलम। क्या ये दोनों सेम है? यस। मतलब क्या कॉलम और रोज इसका सेम है? यस। तो क्या मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है? यस। तो बस मल्टीप्लाई किया, ये आया हमारा सॉल्यूशन, ये आया बी सी। अब इस बी सी के सॉल्यूशन में आप यहाँ पे जो Matrices ए है इसको मल्टीप्लाई करोगे, वन टू जीरो, यहाँ पे देखो जो बी सी जो सॉल्यूशन आया है, ये जो सॉल्यूशन आया है आपका, इसको आपने यहाँ लिखा बी सी, और एक को डायरेक्टली आप क्वेश्चन से उठा के लेकर आओगे, ये देखो इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे, you will get some solution. इसको आप ए इंटू बी सी करके इसको आप इक्वेशन नंबर वन डालोगे, फिर ये हो जाएगा आपका लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है। इससे आपने इक्वेशन नंबर वन डाला, या इसको ना यहाँ लास्ट में नहीं लिखते, इसको हमेशा इधर लिखना, L H S is equal to ये, नाउ राइट हैंड साइड के लिए आपको क्या करना है, आपको करना है राइट हैंड साइड के लिए ए बी को पहले मल्टीप्लाई करो यहाँ पे, ठीक है। ए बी ये लो, यहाँ पे ए बी को मल्टीप्लाई किया, आपका सॉल्यूशन आता है कुछ ये। अब इसको मल्टीप्लाई करोगे आप सी के साथ, therefore right hand side is equal to A B into C. ये रहा तुम्हारा ए बी और सी को एज इट इज कॉपी करो क्वेश्चन से, कितना है देखो three two minus one two zero minus two, three two minus one two zero minus two, two zero minus two है ना, जो भी है, ठीक है। ये आप सॉल्व करोगे तो you will get this answer. दोनों सेम आ रहे होंगे तो आप लिखोगे येस इट्स इक्वल, ठीक है। From 1 and 2 we get A into B C is equal to A B into C, वो इक्वल आ जाएगा। करेंगे खुद से एवरीवन, सिंपल है यार, सिंपल नॉर्मल Mathematics है, नॉर्मल मल्टीप्लिकेशन है, सेम मेथड है। ओके ओके, चलो बताओ, कर लेंगे ये वाला पार्ट खुद से? यस, ठीक है, ओके। नाउ अब बात आती है वेरीफाई करो A into B plus C is equal to A B plus A C. अब इसको कैसे करेंगे मैडम? ये वाला आपकी मैम सॉल्व करवा के दे देती है, सिंपल सा पार्ट है, कुछ भी नहीं है। एल एच एस में क्या बोला है, थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाएंगे तो पहले ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, मतलब पहले किसको सॉल्व करेंगे अपन, बी प्लस सी करेंगे, फिर उसको ए से इंटू कर देंगे, और यहाँ पे A into B plus A into C ये दोनों निकालेंगे, बाद में इन दोनों को प्लस करेंगे। खुद से ट्राई करना, खुद से ट्राई करना, बट ये वाला क्वेश्चन मैं आपको बता देती हूँ, सॉल्व करके बताती हूँ, ठीक है। बिंदास मेरे साथ साथ सॉल्व करो, आपका सॉल्यूशन आ जाएगा। बी प्लस सी करना है मुझे, तो सबसे पहले एल एच एस क्या दिया है, A into B plus C, तो देयरफॉर फर्स्ट स्टेप क्या हो जाएगा, टू कैलकुलेट, फर्स्ट स्टेप में आप क्या कैलकुलेट कर रहे हो, बी प्लस सी, तो B minus one three one minus two, ठीक है, ये हो गया तुम्हारा बी, और सी क्या है, four two one minus one. Let me check your question, otherwise कैसा हो जाता है, सॉल्यूशन करने के बाद में पता चलता है कि क्वेश्चन गलत है। एक बार क्रॉस वेरीफाई करने तो मुझे, minus one three one minus two four two one minus one, yes ठीक है, करेक्ट है। नाउ अभी इन दोनों को क्या करना है, एडिशन करना है। कैसे करोगे यार एडिशन, कैसे करोगे? सिंपल, इन दोनों के बीच में एक एडिशन है, कैसे करोगे, यहीं पे कर लेंगे हम लोग। माइनस वन प्लस फोर कितना आ जाएगा, plus three, three plus two five, one plus one two, minus two minus one minus three. Is this your solution?
बी प्लस सी का ही सॉल्यूशन होगा। अब आपने क्या करना है, L H S is equal to A into B plus C, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या करोगे, ए लिखोगे यहाँ पे आप। अभी ए क्या है तुम्हारा, फोर टू माइनस टू थ्री, और बी प्लस सी क्या है, थ्री फाइव टू माइनस थ्री। इन दोनों को फटाफट से मल्टीप्लाई करो, मल्टीप्लाई बोला है, मल्टीप्लाई है इन दोनों के बीच में, ठीक है, कुछ नहीं बोला है मतलब वो मल्टीप्लाई है। चलो मल्टीप्लाई करना आपको पता है, चेक कर लो क्या होता है इसका, और इसका ऑर्डर क्या है, क्या number of columns is equal to number of rows है, हाँ जी। मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है, हाँ जी। आगे बढ़ेंगे फिर से डायरेक्टली रोज को कॉलम के साथ, फिर रो को इसी रो को इस कॉलम के साथ, स्टेप भी पता है आपको, फटाफट से करो। फोर थ्री दा twelve plus minus two into five, minus two into five, तो फाइव टू दा टेन, माइनस टेन हो जाएगा, येस और नो, ठीक है। अब इसी रो को इस कॉलम के साथ, तो फोर टू ज़ा again eight and plus minus two into minus three, four को टू के साथ किया, अब ये माइनस टू को माइनस थ्री के साथ करोगे तो टू थ्री ज़ा सिक्स, लेकिन माइनस माइनस प्लस तो सिक्स आ जाएगा। ओके नाउ अब ये वाले रो को हम लोग इसके साथ करेंगे, टू थ्री ज़ा सिक्स प्लस, ध्यान से करना, बहुत मिस्टेक होती है मल्टीप्लिकेशन में, अच्छे खासे अच्छे खासों की मिस्टेक्स होती है, ठीक है। तो this is the most important part, बहुत अच्छी तरह से शांति से आप करोगे। ये हो जाएगा आपका two into three will be your six and three into five fifteen हो जाएगा इधर। चलो इसी रो को सेकेंड कॉलम के साथ करेंगे अब हम लोग, तो ये हो जाएगा आपका two into two four and three into minus three, this will be your minus nine. Done every one of you. तो ये कितना आ जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका टू, ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी वन, ये हो जाएगा आपका सिक्स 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 फोर्टीन, और ये क्या हो जाएगा आपका, और ये क्या हो जाएगा आपका, this will be your minus of five. Done every one. तो this will be your final answer. I mean final answer मतलब ये फर्स्ट पार्ट आपके एल एच एस का आंसर हो जाएगा, लेफ्ट हैंड साइड का हो जाएगा। Now move towards your right hand side, right hand side की तरफ बढ़ते हैं। राइट हैंड साइड में क्या बोला है, पहले बोला ए बी को करो फिर प्लस ए सी करो, ए बी प्लस ए सी। तो ठीक है चलो, दिस विल बी, पहले हम लोग एक मिनट पहले प्रॉपर प्रेजेंटेशन करेंगे। Right hand side is equal to A B plus A C. Now अभी पहले ए बी को मल्टीप्लाई करते हैं, ए बी का सॉल्यूशन निकालते हैं। ए बी क्या हो जाएगा, A into B, question से लिखो फटाफट से, मैं शॉर्ट में लिखती हूँ, ठीक है। ए इंटू बी करना है आपको, मतलब आपको करना है four minus two two three, ये हो जाएगा ए बी, ए हुआ ये, और अभी आप करोगे बी तो minus one three one minus two, ठीक है, ये हो जाएगा आपका ए बी। यहाँ पे आप करो पहले ए बी और इसी तरह से ए सी करोगे, ए सी, ए तो एज इट इज आपने अभी ऊपर लिखा, इसी को कॉपी करो, four two minus two three. एक बार क्वेश्चन में चेक भी कर लेना, ये हो सकता है कि यहाँ पे मिस्टेक कर दी तो यहाँ पे भी ऑटोमेटिकली मिस्टेक हो जाएगी, समझ में आ रहा है, एक बार चेक कर लो। आई सजेस्ट कि डायरेक्टली क्वेश्चन से ही कॉपी करने का। चलो ठीक है, आ, देखो four minus two two three, four minus two two three, yes correctly किया है अपन ने, ठीक है। नाउ अभी ए को तो पकड़ लिया आपने, सी को भी पकड़ो इधर, सी को भी लिखो इधर। सी क्या है, four one two minus one, four one two minus one, correctly लिखा है, यस। चलो इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन करते हैं फटाफट से एंड फटाफट से सॉल्यूशन चेक करते हैं, ठीक है। अच्छा, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन कर रहे हो आप तो आपको एक मिनट, हाँ, ये सॉल्यूशन मिलेगा ए बी का, ठीक है, और ए सी का ये सॉल्यूशन मिलेगा। इन दोनों का एडिशन कर रहे हो तो आपको ये सॉल्यूशन मिलेगा। Just check it out from your one and two, is it your similar, तो आप बोलोगे यस, ये दोनों सेम है। From one and two we get A into B plus C is equal to A B plus A C, hence proved. Finally solution करेंगे खुद से, डिटेल में खुद से करेंगे, यस और नो। सिंपल है, मल्टीप्लिकेशन पार्ट ऑलरेडी अपन ने कर लिया ये, ठीक है। तो दिस इज योर रिपीटेड, बहुत सारी पार्ट रिपीटेड रिपीटेड हो रही है। चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इफ ए ये मैट्रिक्स है, बी ये वाला मैट्रिक्स है, show that matrix A B is non singular. थोड़ा सा बेसिक की तरफ जाएंगे, types of matrices, types of matrices में मैंने आपको ये बताया था कि वेयर डिटर्म सिंगुलर मैट्रिक्स क्या होता है, where determinant of A is zero, तो आप बोलोगे yes the matrices is singular, और when determinant of A is not zero तो आप बोलोगे matrices of A is non singular, तो वो सिंगुलर नहीं है। ओके, अगर ऐसी बात है तो यहाँ पे आपको बताना है कि वो नॉन सिंगुलर है, मतलब यहाँ पे उन्होंने आपको डिटर्मिनेंट कैलकुलेट करने वाला। ओके, मतलब मैडम डायरेक्टली आप ए बी को डिटर्मिनेंट कैसे करोगे? यहाँ पे क्या बोला है, किसका डिटर्मिनेंट चाहिए उनको, मैट्राइस ए बी का। मतलब सबसे पहले तुम्हें ए इंटू बी करना है, ए इंटू बी का जो सॉल्यूशन आएगा, करो जरा, ए इंटू बी का सॉल्यूशन क्या आएगा, उसका बाद में डिटर्मिनेंट करोगे और वो आपका जीरो नहीं आना चाहिए, तभी आप बोलोगे कि yes matrices is non singular. समझ में आ रहा है क्वेश्चन? क्वेश्चन समझा क्या? Every one of you please tell me.
क्वेश्चन समझा क्या करना है? ठीक है, ओके, चलो फटाफट से मल्टीप्लाई करते हैं इसको भी। ए इंटू बी बोल रहा है, कैसे करेंगे यार? कितने रोज है? दो रो है और तीन कॉलम है, टू बाय थ्री है, और ये इधर थ्री रो है, दो कॉलम है, ये थ्री बाय टू मैट्रिक्स है। ओके, मुझे तो इतना पता है इसका लास्ट और इसका पहले वाला पार्ट सेम होना चाहिए तो मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है, मतलब column is equal to row होगा तो मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है, बस दैट्स इट। ये समझ में आ गया। तो अब एक रो को इस कॉलम से, फर्स्ट रो को पहले फर्स्ट कॉलम से, फिर वापस से फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम से, ये आपका स्टेप है। करो फटाफट से, फोर वन ज़ा फोर माइनस थ्री और ये क्या हो जाएगा प्लस टू। ठीक है, अब वापस से इसी रो को इससे करेंगे, फोर टू ज़ा एट प्लस ज़ीरो माइनस फोर। अब ये वाले रो को, ये वाले रो को आप किससे करोगे? एक minute, let me check the question first, वरना अदरवाइज ऐसा हो जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स एक बार चेक करने दो क्या अपन ने क्वेश्चन यहाँ पे करेक्टली लिखा है नहीं लिखा है। Four three two minus one two zero, yes, one minus one one two zero minus two, okay done. चलो नाउ माइनस वन को अभी इस वाले को इस रो से, इस कॉलम से, और इस रो को वापस से इस कॉलम से, मतलब सेकेंड रो को फर्स्ट कॉलम, सेकेंड रो को सेकेंड कॉलम। ठीक है, तो ये हो जाएगा तुम्हारा minus one minus two plus zero, ये कितना हो जाएगा minus two plus zero plus zero, yes और नो? और कुछ बनेगा क्या? कैसे बनेगा? टू बाय टू, तो ये टू बाय टू मैट्रिक्स ही है, that's it, you are doing correct, चिंता मत करो। तो ये सिक्स माइनस थ्री कितना हो जाएगा? थ्री हो जाएगा, इधर फोर आ जाएगा, इधर माइनस थ्री आ जाएगा एंड यहाँ पे माइनस टू आ जाएगा। Is it your solution? This is your solution. अब आपको इसका ये है आपका ए इंटू बी, या ये ए बी आया है, ये सॉल्यूशन नहीं आया है। इसको देख के नहीं बोलोगे कि मैम ये तो नॉट इक्वल टू जीरो। अरे बाबा ये मैट्रिक्स है, डिटर्मिनेंट निकालने का प्रोसीजर अलग है। डिटर्मिनेंट कैसे निकालते हैं अपन? Determinant of A into B. अब बोलो इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे थ्री इंटू माइनस टू, याद आ रहा है एवरी वन। और जब अपन इस तरफ से उल्टा जाते हैं ना तो इधर माइनस लिखते हैं, तो ये हो जाएगा minus three into four, done, याद आ रहा है? तो ये हो जाएगा थ्री टू द सिक्स माइनस सिक्स और ये हो जाएगा थ्री फोर द ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व। तो this will be your minus six plus twelve, the solution will be six, which is not equal to zero. Therefore आप लिखोगे therefore determinant of A B is not equal to zero, hence the matrix is is a non-singular matrix. आपको यही बोला है, और नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स में determinant of A B zero नहीं होगा और वही आ गया है। So you will write So you will write as hence proved, done. ठीक है, ये वाला पार्ट समझा सभी को मस्त तरह से? बोलो। सी सिंगुलर में determinant of A B zero होता है, नॉन सिंगुलर में determinant of A B not equal to zero होता है। दैट्स इट यार, बस। ओके चलो, तो थोड़ा सा और आगे बढ़े क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोल रहा है, चलो क्वेश्चन नंबर सेवन ट्राई करेंगे एवरीवन। सिंपल है पूरा एक्सरसाइज, इतना ही सिंपल है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन में हल्का सा एक ट्रिकी पार्ट है, वो एक बार देख लो। क्वेश्चन नंबर सेवन ये है, if A plus I is equal to ये, मतलब ये आई क्या होता है, मैंने हमेशा बताया था, अगर आपको क्वेश्चन में आई दिखा, आई टू दिखा और आई थ्री दिखा तो आप इसे क्या बोलोगे, I will be your identity matrix, ठीक है। एंड ऑब्वियसली यहाँ पे थ्री बाय थ्री है तो वो थ्री बाय थ्री ऑर्डर का ही होगा, ठीक है, यस और नो। तो यहाँ पे ए प्लस आई आपको ऑलरेडी दे दिया ये, और आपको क्या करना है, find the product of A plus I. Madam A plus I तो दे दिया, हाँ यस, ए माइनस आई कहाँ से लेकर आए, सोचो जरा, थोड़ा सा सोचो कैसे लेकर आओगे आप। आपको प्रोडक्ट निकालना है A plus I into A minus I. A plus I आपको ऑलरेडी ये वाला पार्ट गिवन है, ये वाला पार्ट कहाँ से लाओगे मैम? हम एक काम करते हैं, इसमें से इसमें से ये इक्वेशन में से हम ए निकाल लेते हैं, बाद में माइनस आई कर देंगे तो हो जाएगा अपना ए माइनस आई। अरे गेटिंग इट और नॉट, क्या कर सकते हो आप, समझ में आ रहा है? तुरंत क्लिक चलता है क्या, तुरंत माइंड चलता है इस तरह से। ये ए प्लस आई दे दिया है, ए माइनस आई कहाँ से? तो एक काम करते हैं ना, तुमने जो दिया उसी में से ए निकलेगा। आई तो अपन को मालूम है one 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 zero, non diagonal element zero, yes और no, diagonal element one one one, बाकी सब जीरो रहेगा, हो गया ना, और क्या चाहिए? ठीक है चलो आ जाओ सॉल्व करते हैं फटाफट से। कितना इजी एक्सरसाइज है, यस और नो। देखो ए प्लस आई में से ही, अच्छा ओके ये भी बेस्ट वे है, बट ठीक है इन्होंने ऐसे किया है, ओके। अब किसी का दिमाग ऐसा भी तो चल सकता है ऑब्वियसली, बिल्कुल। इन्होंने क्या किया, ए प्लस आई था, ठीक है, ये ए प्लस आई है, इसमें अगर मैंने माइनस टू आई दे दिया तो ये माइनस आई हो जाएगा। देखो पहले एक सिंपल सा मेथड बताती हूँ, दूसरा अपन फिर इनका मेथड भी चेक करेंगे, ठीक है। तो this is your another method, दो मेथड्स है अपने पास में। एक नॉर्मल वाला मेथड है, ये दे दिया है ए प्लस आई दे दिया है is equal to One five zero two four seven zero two minus three. एक काम करें क्या, चलो अपन सॉल्व करते हैं इसको और दोनों मेथड से चेकआउट करते हैं कि सॉल्यूशन सेम आता है नहीं आता है। क्या बोलते हो, सॉल्व करें? गिवन ए प्लस आई, यहाँ पे मैं लिखूंगी given A plus I one five zero two four seven zero two minus three. ये दिया है आपको, ये दिया है, ओके। यहाँ से ए कैसे निकालोगे तुम? ए हो जाएगा आपका one five zero two four seven zero two minus three minus I हो जाएगा, और माइनस आई आइडेंटिटी के लिए one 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 zero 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 zero. Yes और नो? आई जब अपोजिट साइड में गया तो उसे माइनस आई लिख दिया मैंने। ये सब समझा एवरी वन ऑफ यू? बोलो, क्लियर टिल हियर? यस, बहुत ही सिंपल है, कुछ भी नहीं है। अभी फटाफट से माइनस करना है अपन को। माइनस करना है तो क्या करोगे, वन माइनस वन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। फाइव माइनस जीरो क्या हो जाएगा, फाइव आ जाएगा। जीरो माइनस जीरो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। टू माइनस जीरो क्या हो जाएगा, टू। फोर माइनस वन तो ये थ्री हो जाएगा। सेवन माइनस जीरो सेवन ही रहेगा। जीरो माइनस जीरो जीरो रहेगा। टू माइनस जीरो टू रहेगा। Minus three minus of minus one मतलब ये माइनस फोर रहेगा। थोड़ा सा साइन चेकआउट करके, इधर माइनस थ्री और माइनस ऑफ माइनस वन है तो माइनस फोर हो जाएगा, तो ए आपका आ जाएगा ये, ठीक है। अब ये आया आपका ए। अब आपको क्या करना है, A plus, now to find A plus I into A minus I, ठीक है, ये आपको फाइंड करना है। तो ए मिल गया है आपको, यस। ए प्लस आई कितना है आपका, अच्छा सुनो ना, ए प्लस आई बाद में करते हैं, सबसे पहले ये कैलकुलेट कर ले क्या, ए माइनस आई कैलकुलेट कर ले। ए मिल गया है तो इसी में माइनस आई कर देते हैं ना, तो ये हो जाएगा आपका zero five zero two three seven zero two minus four, ये हो जाएगा तुम्हारा ए माइनस आई। मैम क्या कर रहे हो तुसी, ये यहाँ से मैंने ए निकाला, जो आपको इक्वेशन जो दिया था वहाँ से हमने ए निकाला, ये A plus I already given है। अब इसमें ए माइनस आई, ए जो वैल्यू आई है, ये जो ए की वैल्यू आई है, इसमें मैं ए माइनस आई निकालना चाह रही हूँ। तो व्हाट आई एम डूइंग, मैं पहले ये निकाल रही हूँ, फर्स्ट कैलकुलेट, सबसे पहले कैलकुलेट कर रहे हैं हम लोग ए माइनस आई। ये ए को मैंने एज इट इज कॉपी कर लिया, माइनस आई क्या होता है, one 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 zero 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 zero, yes और नो?
डन। अरे समझ में आ रहा है या कंफ्यूजन हो रहा है? समझ में आ रहा है? सिंपल है ना। इक्वेशन से ए निकाला, ए निकालने के बाद में हमने उस ए में आई को माइनस किया, तो ए प्लस आई तो क्वेश्चन में गिवन है, ए माइनस आई जो अपना पर्पस है वो भी निकल गया, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, you will get your solution. समझा एवरीवन? ठीक है, बोलते नहीं हो फिर नंबर ऑफ टाइम्स रिपीट ही करना पड़ेगा ना, बोला करो फटाफट से। अच्छा ए प्लस आई कितना हो जाएगा, जीरो माइनस वन, ये माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। फाइव माइनस जीरो ये फाइव हो जाएगा, जीरो माइनस जीरो जीरो हो जाएगा, टू माइनस जीरो टू होगा, थ्री माइनस वन टू हो जाएगा, सेवन माइनस जीरो सेवन हो जाएगा, जीरो माइनस जीरो जीरो होगा, टू माइनस जीरो टू होगा, minus four minus of minus one, minus four minus of minus one, ये कितना हो जाएगा, माइनस फाइव। यस और नो? ये आ गया तुम्हारा A plus A minus I, equation number two. Now just आपको ए प्लस आई को इंटू करना है ए माइनस आई से, ठीक है। तो ए प्लस आई आपको क्वेश्चन में दिया है, A plus I as it is copy मारो, ये जो तुमने ए माइनस आई लिखा है इसको एज इट इज यहाँ पे कॉपी मारो, मल्टीप्लिकेशन करो और मुझे सॉल्यूशन बोलो। सॉल्यूशन मैं आपको करवा देती हूँ इसके, बिकॉज यहाँ पे दो दो मेथड्स हैं, दूसरा मेथड भी बताती हूँ, which one is easy, it's up to you, ठीक है। ए प्लस आई क्वेश्चन से लिखना पड़ेगा one two zero five four two, one two zero five four two, zero seven minus three, zero seven minus three. ये क्या था तुम्हारा ए प्लस आई, यस और नो? अरे यस ना, ये देखो ना, ए प्लस आई तो दिया है, ए प्लस आई तो दिया है, ये पूरा ए प्लस आई था, ए माइनस आई तुमने निकाला, ये देखो इन दोनों को मल्टीप्लाई कर रही हूँ और कुछ भी नहीं कर रही हूँ, मल्टीप्लिकेशन तुमने अभी अभी जस्ट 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 सीखा है। Minus one two zero five two two zero seven minus five, got it. ये रो ये column, three by three matrix से चेक करने का ज़रूरत ही नहीं है, फटाफट से इंटू करो, क्या आ जाएगा मल्टीप्लिकेशन, वन वन ज़ा माइनस वन टू, देखो ये रो और ये कॉलम, ठीक है, टू फाइव ज़ा टेन प्लस टेन और जीरो का जीरो, तो zero now I am not writing because I am experienced, ठीक है, बट आप लिखो, गलती होगा तो पहचान नहीं पाओगे कि आपने किया या मल्टीप्लिकेशन किया भी या नहीं किया, ठीक है ना, या फिर लो यार चलो जीरो लिख देती हूँ बस। अब इसी रो को इस कॉलम से टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, शांति से करना, बिल्कुल घाई मत करना यहाँ पे। जीरो सेवन ज़ा जीरो, नहीं लिखे क्या जीरो, चलो ना इसी रो को थर्ड कॉलम से जीरो हो जाएगा, ये इधर फोर आ जाएगा और यहाँ पे वापस से जीरो आएगा, डन, ठीक है। सिंपल हो जाता है, बट आप एग्जाम में प्लीज़ शो करना, ठीक है। मुझे आपको दिखाना है, दोनों मेथड दिखाना है, इसलिए मैं आपको इस तरह से करवा रही हूँ। फाइव माइनस फाइव हो जाएगा, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी हो जाएगा एंड टू जीरो ज़ा जीरो हो जाता है। इसी कॉलम को, इसी रो को इस कॉलम से फाइव टू ज़ा टेन होगा, फोर टू ज़ा एट होगा और देखो फाइव को टेन से, फोर को टू से, टू को सेवन से, फोर्टीन होगा। ना फाइव को ज़ीरो से ज़ीरो आ जाएगा, फोर टू ज़ा एट हो जाएगा और फोर टू ज़ा एट किया ना two into five minus ten. ये समझा एवरी वन। नाउ अब मैं इस थर्ड रो की तरफ हूँ, ज़ीरो को ज़ीरो हो जाएगा, सेवन फाइव ज़ा थर्टी और थ्री ज़ीरो ज़ा ज़ीरो हो जाएगा, अरे सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव सॉरी, ठीक है, बाकी तो ज़ीरो हो जाएगा। कुछ मिस्टेक्स होगी गाइस प्लीज़ बताना, ठीक है, हो सकता है कंटिन्यूस अपन लेक्चर्स ले रहे हैं, हो सकता है, तो do let me know if there if you guys found any mistake. अच्छा आ, ये रो को आपने फर्स्ट कॉलम से तो कर दिया, अब इसी रो को आप सेकंड कॉलम से करोगे तो ये तो ज़ीरो हो जाएगा। सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन लिख लूँ मैं पहले, और माइनस थ्री इंटू ये सेवन थ्री ज़ा twenty one minus twenty one. Now इसी रो को इससे तो ज़ीरो ज़ीरो ज़ा ज़ीरो हो जाएगा, लिखने की ज़रूरत नहीं, सेवन टू ज़ा फोर्टीन हो जाएगा, ये लिख लो, and minus three into minus five, five three ज़ा fifteen, minus minus plus plus fifteen. चलो आ जाओ सॉल्व कर लो, सॉल्व कर लो, कितना आता है, ये आ जाएगा आपका नाइन, ये हो जाएगा आपका फिफ्टीन, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा आपका थर्टी फाइव। यार ये कॉलम तो आ गया अपना सिक्स। नाउ ये कितना हो जाएगा अपना, अभी एक चीज़ ट्वेंटी फोर प्लस टेन थर्टी, नहीं ट्वेंटी फोर एट सॉरी, ये हो जाएगा तुम्हारा twenty two plus ten thirty two, और इधर कितना आ जाएगा माइनस सेवन, ठीक है। अब इधर कितना आ जाएगा फोर, और यहाँ पे कितना आ जाएगा माइनस ऑफ टू, और यहाँ पे कितना आ जाएगा टू नाइन।
ये है तुम्हारा किसका answer, A plus I into A minus I का आंसर, जो तुमको उन्होंने क्वेश्चन में निकालने बोला है। Find the product, yes we had find the product. फटाफट से एक बार चेकआउट कर लेते हैं क्या इसका answer nine fifteen thirty five, nine fifteen thirty five, six thirty two minus seven ये, और four two four minus two nine, twenty nine, same है? हाँ जी सेम है, तो अपना मेथड भी चलेगा। उनके मेथड से समझना। अच्छा पहले एक बार बताओ क्या ये समझा क्या एवरी वन ऑफ यू, क्या यहाँ तक समझा? हाँ, first row first column, first row second column, first row third column, फिर second row first column, second row third, second row second column, second row third column. Got it everyone? Done? Okay, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कुछ होता है यार, मिस्टेक्स होता है, इसीलिए तो प्रैक्टिस करनी है ना आपको। चलो अब एक और मेथड बता दूं, दिस इज आवर मेथड, ठीक है, ये अपना मेथड था। क्या मेथड था मेरा? अपना मेथड ये बोलता था यार अपन को एक इक्वेशन दी है, हाँ जी दी है, यहाँ से ए निकाल सकते हैं क्या? निकाल सकते हैं, क्योंकि आपको आइडेंटिटी मैट्रिक्स पता है, इधर जाएगा तो माइनस आई हो जाएगा। ए निकाला, ए निकाल लिया मैडम, ए प्लस आई तुमको क्वेश्चन में दिया था, दिया था, ए माइनस आई निकाल लो, निकाल लो, ए दिया, ए को एज इट इज पुट करो, इसमें माइनस आई करो, ये हो गया तुम्हारा ए माइनस आई। अब क्वेश्चन में दिया A plus I, A minus I तुमने निकाला, ला, दोनों को मल्टीप्लाई करो, this you got this as answer. Done everyone, done. Okay, next method सीखना है, अनदर मेथड, चलो आ जाओ। अभी इन्होंने क्या किया पता है क्या, इस मेथड में ध्यान से सुनना, आपको ये मेथड से आता है वेल एंड गुड, दूसरा मेथड से करना है वो भी देख लो। ए प्लस आई आपको दिया था, ए, ए प्लस आई दिया था, इस ए प्लस आई में अगर आप माइनस टू आई कर दोगे तो आपको ए माइनस आई मिलेगा क्या? मतलब तुमने इसी में ही माइनस टू आई करना है तो तुम्हें ए माइनस आई मिल जाएगा। ये तुम्हें मिल गया ए माइनस आई। अब ए प्लस आई क्वेश्चन में दिया है, ए माइनस आई तुमने निकाला, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, you had got the same product. उन्होंने क्या किया, उन्होंने यही इक्वेशन, ये तुम्हारी इक्वेशन में ए प्लस आई में माइनस टू आई कर दिया और इसी में माइनस टू आई किया। अरे समझा क्या एवरीवन, बोलो ना जरा, समझा नहीं समझा तो अपना मेथड है, ये भी समझ में आना चाहिए, दोनों मेथड समझ में आना चाहिए। एग्जाम में जैसा दिमाग चलेगा वैसा करेंगे। डन, तोड़ एवरीवन।
मेरा मेथड समझा? ओके चलेगा। यार महेश ये मेथड नहीं समझा क्या आपको? इधर आओ, एक्चुअली बहुत ज़्यादा ये हो गया, थोड़ा सा देखो, ध्यान से देखो महेश, समझना चाहिए, ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि इलेवन ट्वेल्थ का मैथमेटिक्स में अगर थोड़ा भी ट्रिक्स नहीं समझ रहा है तो सीए फाउंडेशन में थोड़ी सी दिक्कत आ जाएगी, है ना। ए प्लस आई दिया है तुमको, तुम्हें भी पता है तुम्हें क्या निकालना है, ए प्लस आई निकालना है, तुम्हें, तुमने निकाल लिया, ए प्लस आई तो गिवन ही था, ए प्लस आई गिवन है डियर, यस और नो। इस ए प्लस आई में कुछ ऐसा प्लस माइनस करो, ऐसा एडजस्टमेंट मारो कि ए माइनस आई आ जाए। तो मुझे ऐसा समझ में आ रहा था कि अगर मैं माइनस टू आई कर दूँ यहाँ पे तो ये कितना हो जाएगा, ए माइनस आई। करो इन दोनों को, इन दोनों को सॉल्व करो अभी, plus I minus two I plus one minus two, अरे माइनस वन, यस और नो आया। अच्छा मैडम लेकिन करेंगे कैसे, जैसा दिया था वैसे ही करेंगे। पहले ए प्लस आई तुमको दिया था ना, ए प्लस आई क्या था, ये रहा क्वेश्चन में, ये एज इट इज लिखा, और माइनस ऑफ टू आई निकालना था, माइनस ऑफ टू आई निकालना था, ये क्वेश्चन में दिया था, माइनस ऑफ टू आई किया, इसी को आगे चलते रहे ए माइनस आई, इसका जो सोल्यूशन आ जाएगा ये ए माइनस आई आ जाएगा। ए प्लस आई दिया है, ये आपने निकाला, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, you will get your solution. Now clear everyone? ये भी समझा क्या? दोनों समझना चाहिए। डन, थैंक यू रे, थैंक यू एनी टाइम। एक एक को समझना चाहिए ना, एक बार समझ गया ना, एक सेकंड लगा समझने में, लेकिन कॉन्फिडेंस ऐसा डेवलप होता है ना, ये एक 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 सेकंड से ही कॉन्फिडेंस डेवलप होता है, ठीक है। तो बस ये छोटी छोटी चीजें ध्यान रखो। चलो नाउ अब ये तुम सॉल्व करोगे, ठीक है ना, अब ये मैंने सॉल्व नहीं करना है, बहुत मल्टीप्लीकेशन करवा लिया यार इस एक्सरसाइज में। अगर ए ये है, show that A square minus four A is a scalar matrix. Guys first of all please tell me what do you mean by this scalar matrix, मैंने तो नाम भी नहीं सुना, आपको आता है तो आप बता दो मुझे। सत्यम ऊपर वाला मेथड समझा, दोनों मेथड? सत्यम रुको पहले सत्यम का मेथड समझा ना, ओके चलो अब वो क्वेश्चन को छोड़ दो, अब इधर में आ जाओ। आ, क्या बोल रही राधिका? अच्छा हमने तो सुना ही नहीं है मैडम, नहीं सुना, बताती मैं तुमको अभी। दुष्टो पापियो, स्केलर मैट्रिक्स में डायगोनल के एलिमेंट सेम होते हैं, समझा? चलो आ जाओ, अब इसको सॉल्व करो और मुझे बताओ कि डायगोनल के एलिमेंट सेम आते हैं या नहीं आते। मैडम कैसे बताऊं? ए दिया है, ए इंटू ए करने का पहले वो हो जाएगा तुम्हारा ए का स्क्वायर, ये पार्ट निकलेगा। फिर फोर ए करने का जो आएगा ना तुम्हारा, ए इंटू ए करोगे जो सॉल्यूशन आएगा, मतलब क्या करना है तुम्हें मैं बताती हूँ सीधा। ए स्क्वायर को लिखोगे ए इंटू ए, ये रहा ए इंटू ए, फिर लिखोगे minus four A, minus four A, solve करोगे तीनों को, इन दोनों को तो मल्टीप्लाई करना है, सवाल ही नहीं उठता, मल्टीप्लाई कर लो, आंसर निकालो, ये आ गया माइनस फोर ए, ये लो फोर ए, माइनस करो दोनों को, you will get this which is your scalar matrix. समझ में आया कैसे सॉल्व करना है? Everyone A in A square कैसे निकालोगे? ए इंटू ए करके, बस इतना सा यहाँ पे एक ट्रिक था, दैट्स इट। और वो भी इतना कॉमन ट्रिक था कि बच्चे बच्चे को पता है कि ए स्क्वायर क्या होता है, कैसे निकालते हैं। अरे टू का स्क्वायर कैसे निकालोगे? टू इंटू टू, ए का square A into A, that's it. ठीक है, चलो। If A is this, find K so that A square minus eight A minus K L, K I है, सॉरी, ठीक है, के आई है ये, where I is a 2 by 2 unit, okay, and 0 is a, just a second, is a null matrix of the order 2, okay. क्या बोला पता है, ये जो I है ना, ये 2 बाई 2 का यूनिट मैट्रिक्स है। नहीं भी बोले होते थे तो भी हमें पता है कि यूनिट मैट्रिक्स, आइडेंटिटी मैट्रिक्स सब एक ही है। और ये जीरो क्या है पता है, is a null matrix. Null matrix मतलब दो दो का ऑर्डर, मतलब जीरो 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 जीरो, समझा एवरीवन? तो ये तुम्हें बता दिया उन्होंने, ए का स्क्वायर करना है, वापस से ए इंटू ए करना है, माइनस एट ए करना, और के को के लिखना, आई है यहाँ पे तो वन वन जीरो जीरो ऐसे लिखा, एंड जीरो ये जो है आपका जीरो जीरो का two by two order matrix है, ये भी आपने लिख लिया। इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे प्यार से, ऐसा कुछ आएगा। By equality of matrices, equality of matrices करोगे और फिर के की वैल्यू निकालोगे। ये होमवर्क है एवरीवन, एंड आपको सॉल्व करना है, ठीक है, सिंपल है, ट्रस्ट मी, बहुत सिंपल है। ओके नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है? अच्छा ये वाला क्वेश्चन आप ट्राई करो, नहीं होगा तो I will solve solve for you. ये वाला क्वेश्चन आपने ट्राई करना, नहीं होगा तो मैंने आपको सॉल्व करवाना है। अच्छा क्वेश्चन नंबर टेन क्या बोलता है? क्वेश्चन नंबर टेन, अगर ए की वैल्यू ये है तो prove that where I is unit matrix, पता है हमें A into A minus five into A plus seven into I, I मतलब वन वन जीरो जीरो। अरे यस और नो, ए इंटू ए कितना हो जाएगा, three minus one one two, वापस से एक से इंटू करेंगे, three minus one one two, इधर इंटू पहले, अच्छा इसको इतने लंबे चौड़े तरह से मत करना, मत करना, कंफ्यूज होगे, गलतियाँ करोगे, ठीक है। तो आप पहले से, से पहले क्या निकालोगे, first step A square is equal to A into A, ये निकाल लिया तुमने। ये कैसा आ जाएगा, three minus one one two, three minus one one two, या यहाँ पे जो आंसर आएगा वो तुम्हारा ए ए का आंसर आएगा। इसको डालो इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। नाउ फाइव ए निकालो, five into A, five A को तो तुम डायरेक्टली भी सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। चलो अब डायरेक्टली आप पूरे इक्वेशन में पुट करो, इसकी वैल्यूज पूरे इक्वेशन में पुट करो। अब कर लो यहाँ पे आप ए स्क्वायर, ए स्क्वायर की डायरेक्ट वैल्यू इक्वेशन वन से आती है, ये इक्वेशन वन का Matrices लिखने का, माइनस फाइव ऑफ ए, ये भी बहुत सिंपल है। फाइव ऑफ ए क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई करना है उसको फाइव से और है ही क्या, थ्री माइनस वन वन टू, तो ये हो जाएगा आपका फाइव थ्री दा फिफ्टीन माइनस फाइव और five and five to the ten, that's it. और फिर यहाँ पे आपको seven I plus seven I, अरे समझ में आ रहा है या नहीं, one zero zero one, seven one ज़ा सेवन, जीरो ज़ा जीरो जीरो सेवन, इन सबको एडलेस करो, सॉल्यूशन जीरो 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 आएगा, तब आप बोलोगे हेंस प्रूव्ड। गॉट इट? समझा क्वेश्चन नंबर टेन कैसे करना है? सिंपल है, ये आपको करना है, ठीक है। हाँ ये हो सकता है कि क्वेश्चन नंबर नाइन में प्रॉब्लम आ जाए। और क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर है K is equal to minus seven, check करने के लिए बता दो, ठीक है। चलो guys, so we will stop till here, इसके आगे का अपन कल कंटिन्यू करेंगे। तो तब तक के लिए अलविदा। चलो क्वेश्चन नंबर नाइन होमवर्क दिया है, नहीं आएगा तो I am there, don't worry, but question number ten तो बनना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन का सॉल्यूशन यही आने वाला है, ठीक है। डू लेट मी नो अगर सॉल्यूशन आता है तो। और कैसे करना है ये मैंने आपको बताया। सबसे पहले ए ए को अलग से सॉल्व कर लो, ए ए को अलग से सॉल्व किया, अब इसका जो सॉल्यूशन है वो यहाँ पे पुट कर देना, ये मैंने आपके सामने सॉल्व किया, बस एडलेस करो, you will get zero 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 zero, done. Okay, तो bye everyone, take care, bye bye.